नमस्कार, Renuka Rani Singh Mahadev चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज मैं हनुमान जयंती के विषय में संक्षिप्त जानकारी लेकर उपस्थित हुई हूँ। चैत्र मास के पूर्णिमा तिथि को हनुमान जयंती मनाई जाती है। इस बार 16 अप्रैल 2022 शनिवार के दिन हनुमान जयंती मनाई जाएगी। मान्यता है कि इस दिन संकट मोचन राम भक्त हनुमान जी का जन्म हुआ था। कहते हैं कि इस दिन हनुमान जी के नाम का व्रत और विधि विधान से उनकी पूजा अर्चना करने से उन्हें हनुमान जी का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हनुमान जी की पूजा करने से आत्मविश्वास और मन की शांति मिलती है। इस बार हनुमान जयंती पर खास संयोग बन रहा है। शनि की कुदृष्टि से निजात पाने का बहुत सुनहरा मौका है। हनुमान जी कलयुग के प्रत्यक्ष देवता हैं। इस बार की हनुमान जयंती इसलिए भी खास है क्योंकि शनिवार को पड़ रही है, जो कि बजरंग बली और शनि देव दोनों को समर्पित है। हनुमान जयंती के दिन रवि और हर्षण योग बन रहे हैं। इसके अलावा इस दिन हस्त और चित्रा नक्षत्र रहेगा। 16 अप्रैल हनुमान जयंती को सुबह पाँच बज के पचपन मिनट से रवि योग शुरू होगा, जो कि रात आठ बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। हनुमान जयंती से जुड़ी पौराणिक कथा आती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार अंजना एक अप्सरा थी। हालाँकि उन्हें श्राप के कारण पृथ्वी पर जन्म लिया और यह श्राप उन पर तभी हट सकता था जब वे एक संतान को जन्म देती। वाल्मीकि रामायण के अनुसार केसरी श्री हनुमान जी के पिता थे। वे सुमेरु के राजा थे और केसरी बृहस्पति के पुत्र थे। अंजना ने संतान प्राप्ति के लिए बारह वर्षों की भगवान शिव की घोर तपस्या की और परिणाम स्वरूप उन्होंने संतान के रूप में हनुमान जी को प्राप्त किया। ऐसा विश्वास है कि हनुमान जी भगवान शिव के ही अवतार हैं। अयोध्या नरेश राजा दशरथ जी ने जब पुत्रेष्टि हवन कराया था, तब उन्होंने प्रसाद स्वरूप खीर अपनी तीनों रानियों को खिलाया था। उस खीर का एक अंश एक कौवा लेकर उड़ गया और वहां पर पहुंचा जहां माता अंजना शिव तपस्या में लीन थी। मां अंजना को जब वह खीर प्राप्त हुई तो उन्होंने उसे शिव जी के प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर लिया। इस घटना में भगवान शिव और पवन देव का योगदान था। उस प्रसाद को ग्रहण करने के बाद हनुमान जी का जन्म हुआ। हनुमान जी भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्रावतार हैं। माता अंजना के कारण हनुमान जी को आंजनेय, पिता बानर राज केसरी के कारण केसरी नंदन और पवन देव के सहयोग के कारण पवन पुत्र आदि नामों से भी जाना जाता है। हनुमान जयंती के दिन कुछ खास ऐसे उपाय हैं जिन्हें आप करके शनिदेव की कुदृष्टि से बच सकते हैं। संकटों, मुसीबतों से बचाव के लिए गुड़ चने का भोग लगाकर गरीबों में बांटने चाहिए। यदि कर्ज से परेशान हैं तो जितनी उम्र है उतने ही पीपल के पत्ते लें, फिर चमेली के तेल में सिंदूर मिलाकर हर पत्ते पर राम राम लिखकर हनुमान जी को अर्पित करने से कर्ज की समस्या से मुक्ति मिलती है। हनुमान जयंती के दिन घी में एक चुटकी सिंदूर मिलाकर हनुमान जी को इसका लेप लगाएँ। इससे हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों के सारे संकट, दुख, डर व भय दूर करते हैं। यदि किसी प्रकार के दुख से परेशान हैं तो उससे मुक्ति के लिए पीपल के ग्यारह पत्ते लें और साफ पानी से धो लें। इसके बाद सभी पत्तों पर चंदन या कुमकुम से श्री राम नाम लिखकर सभी पत्तों की माला बनाकर हनुमान जी को श्रद्धा व पूर्ण विश्वास के साथ चढ़ाएँ। ऐसा माना जाता है कि इससे दुख के अलावा धन संबंधी समस्याएँ भी दूर होती हैं। हनुमान जयंती के दिन पान का विशेष बीड़ा बनाकर बजरंगबली को अर्पित करें। साथ ही किसी भी हनुमान मंदिर जाकर हनुमान जी के समक्ष एक सरसों के तेल का दीपक तथा एक शुद्ध गाय के घी का दीपक जलाएँ। इसके बाद आसन पर बैठकर हनुमान जी का ध्यान करें और बजरंग बाण का पाठ करें। इससे हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती रहेगी। बेहतर स्वास्थ्य या बीमारी ठीक करने के लिए हनुमान जी की पहाड़ उठाई हुई प्रतिमा का अभिषेक शुद्ध जल से करें। शनि दोष से छुटकारा पाने के लिए इस दिन नारियल लेकर हनुमान मंदिर में जाएँ और उसे अपने ऊपर से सात बार बारते हुए हनुमान जी के सामने फोड़ दें। इस उपाय से सभी बाधाएँ दूर होंगी। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत।